बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर जो चीज़ आपको मैं पढ़ाने वाला हूँ that is related to systems of equations. Equations होती क्या हैं और सिस्टम्स ऑफ equations क्या होते हैं। अब सिस्टम ऑफ equations क्या होता है? Equations को रिजॉल्व करना और मैथमेटिक्स के अंदर equations बनाना बहुत ज़रूरी होता है और हर एक ग्राफिकल लैंग्वेज के पीछे एक इक्वेशन होती है, जो बड़ी दिनों से हम बात करते आ रहे हैं linear algebra के अंदर। मैंने आपको डेस्मॉस का एक प्रोग्राम भी दिखाया कि आप एक इक्वेशन लिखते हैं वो पूरी एक लाइन बना देता है। आज हम इन्हीं के तकरीबन कोई इंपॉर्टेंट जितने भी पॉइंट्स हैं वो सारे के सारे डिस्कस करेंगे और रिलेटेड एनी इन्फॉर्मेशन जो भी सिस्टम ऑफ इक्वेशन के रिलेटेड है वो देखने वाले हैं। और अब से आने वाले जो अगले पाँच से छः लेक्चर्स हैं वो सिस्टम ऑफ equations के ऊपर ही होंगे और ये बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि इसमें matrices भी होते हैं, वेक्टर्स भी होते हैं, there are many other things involve in that. Start करते हैं। सबसे पहली बात, सिस्टम ऑफ equations जो हैं इसको हम गौर करते हैं कि ये होता क्या है। मैं यहाँ पे आपके सामने एक डेफिनेशन पेस्ट करता हूँ और इसको हम डिटेल में इस डेफिनेशन को देखते हैं, ठीक है। लेट्स सी, और यहाँ पे ओके, तो ये हमारे पास कुछ इस तरीके से आ रही हैं सिस्टम ऑफ इक्वेशन। डेफिनेशन मैंने आपके सामने लिख दी है। अब इसको गौर से हम पढ़ते हैं कि क्या होती है सिस्टम ऑफ equations, ठीक है। अगर आप गौर करें, what is system of equation? Usually system of equation is a collection of two or more equations. पहली बात तो ये है कि इसके अंदर दो या दो से ज्यादा इक्वेशन आनी है, टू और मोर equations, ठीक है, involving the same set of variable, यानी कि वेरिएबल सेम होंगे। पहली शर्त दो से दो, दो या दो से ज्यादा, अगर एक में एक्स वाई है तो दूसरे में भी एक्स वाई होगा, यानी कि सेट ऑफ वेरिएबल सेम होंगे, ठीक है। And then in linear algebra these are typically linear equation. Linear equation कौन सी होती है जो मैंने पहले भी आपको बताया था, ऐसी इक्वेशन जो हमें एक स्ट्रेट लाइन दे व्हेनेवर वी ड्रॉ देम, ठीक है। Meaning each equation represents a straight line in two dimensional space, जो मैंने अभी आपको दिखाया। अब प्लेन, प्लेन भी हो सकता है किसमें, थ्री डायमेंशनल स्पेस के अंदर। इस टॉपिक पे हम बाद में बात करेंगे कि प्लेन क्या होता है और किस तरीके से थ्री डायमेंशनल स्पेस के अंदर इसको हम देखते हैं। मैं इसकी मिसाल आपको ये देता हूं सिंपल सी, कि जब आप ये मेरा हाथ देखें, ये मेरा हाथ आप देखें, अगर आप टू डी प्लेन में इसको कंसीडर करें तो आपको साइड से एक लाइन लग रही होगी, ठीक है। लेकिन अगर आप इस साइड पे आके देखेंगे तो ये एक प्लेन है। मिसाल के तौर पे अगर कोई भी फ्लैट चीज़ आप साइड से देखेंगे तो वो आपको लाइन लग रही होगी, आप अगर दूसरी साइड से देखेंगे तो वो एक प्लेन होगा। इसकी मिसाल मैं सेम वही देता हूँ कि प्लेन हमारे पास एक ऐसी चीज़ होती है, जैसे लाइन है ना, ये टू डी स्पेस है, अप एंड डाउन लाइन है हमारे पास, हमने सीधी लगा दी पॉइंट ए से पॉइंट बी तक गई और इसकी लेंथ हमारे पास आती है। प्लेन हमारे पास कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है, जिसमें आप थ्री डी डिमेंशन के अंदर उसको देखते हैं और इसकी विड्थ भी होती है, लेकिन यूजुअली उस विड्थ को हम कंसीडर नहीं करते, यानी कि इसके अंदर चार लाइनें और इसके अंदर स्पेस होती है और थ्री डी स्पेस के अंदर ये गिना जाता है। But for now we will consider only two dimension line जो हमारे पास बनती हैं या hyper planes in higher dimension. Hyper planes क्या होते हैं, जब हम सपोर्ट वेक्टर मशीन्स और डिफरेंट किस्म के मशीन लर्निंग एल्गोरिथम देंगे तब हमें समझ आएगी। बट फॉर नाउ हमारे पास जो सिस्टम ऑफ इक्वेशन है उसमें क्या होगा, दो या दो से ज़्यादा इक्वेशन होती हैं और एक्स वाई होता है और बाकी चीज़ें होती हैं, ठीक है। हमारे पास दो या दो से ज़्यादा इक्वेशन, एक्स वाई होगा यानी कि वेरिएबल जो एक जगह पे हैं वही दूसरी जगह पे होने चाहिए, और हमारे पास ये प्लेन के अंदर एक लीनियर लाइन जो है वो बनाती हैं यूजुअली। अब हम आगे बताते हैं कि जी बेसिक कंपोनेंट्स क्या हैं सिस्टम ऑफ इक्वेशंस के, बेसिक कंपोनेंट्स। और आप अभी देखेंगे अगर आपके माइंड में ट्रांसफॉर्मेशन और बाकी कॉन्सेप्ट क्लियर हैं जो मैंने पहले बताए थे तो आपको समझ आ जाएगी। सबसे पहला होता है वेरिएबल। वेरिएबल आप सबको पता है, ऐसी क्वांटिटी जो अननोन हो, यानी कि एक्स की वैल्यू नहीं हमें पता ये वेरिएबल है, वाई की नहीं पता ये वेरिएबल है, जी की नहीं पता ये वेरिएबल है, एफ की नहीं पता ये वेरिएबल है। यूजुअली एफ जो है फंक्शन के लिए यूज होता है, बट एक्स वाई जी हमारे पास है, ठीक है, जिनकी क्वांटिटी नोन नहीं होती। ये हो गया हमारे पास वेरिएबल। सेकंड हमारे पास होता है एक्सप्रेशन, ठीक है। मैथमेटिकल एक्सप्रेशन क्या होता है कि आप कोई भी एक नंबर देखें, अगर उसके साथ कोई वेरिएबल लगा है दैट्स फाइन, ऑपरेटर होगा, फिर दूसरा कोई नंबर या ऑपरेटर होगा, इसको बोलते हैं मैथमेटिकल एक्सप्रेशन। टू प्लस थ्री भी एक एक्सप्रेशन है, ठीक है, तो इसमें नंबर्स भी हो सकते हैं और वेरिएबल्स भी हो सकते हैं। फिर हमारे पास चीज़ आती है कोएफिशिएंट, जो मैंने आपको पहले भी बताया, ये रिपीट मैं इस वजह से करवा रहा हूँ because we have to go through this system of equations. अब यहाँ पे क्या होगा, अगर मेरे पास टू एक्स लिखा है, एक्स हो गया वेरिएबल, और हमारे पास जो टू है दिस इज कॉल्ड कोएफिशिएंट, ठीक है, इसको हम बोलते हैं कोएफिशिएंट। अगर ये थ्री हो तो इसको फिर भी एक्स होगा हमारे पास वेरिएबल, थ्री होगा कोएफिशिएंट। कोएफिशिएंट एक ऐसा नंबर है which is being multiplied to that variable, ठीक है। अब अगर ये मेरे पास फोर हो तब भी यही है, फाइव एक्स हो तब भी यही है, लेकिन अगर बता दिया जाए कि ए एक्स है and a is any number in real coordinate, तब भी ये एक कोएफिशिएंट ही है, क्योंकि ये हम बताते हैं कि एक से माइनस वन से लेके कोई आप रेंज बता देते हैं, माइनस फाइव दे दें या माइनस फाइव हंड्रेड कह दें या फाइव हंड्रेड कह दें, वट एवर कम्स हियर, तो वो कोई भी एक नंबर है which is going to be multiplied with that variable. फिर हमारे पास आता है कांस्टेंट। कांस्टेंट।
कांस्टेंट एक ऐसी चीज़ है, फॉर एग्जांपल मैंने एक इक्वेशन लिखी है A X plus B C और ये बराबर आ रहा है आपके, sorry A X plus B Y और ये सी। सी कोई भी एक ऐसा नंबर है जो अकेला रहना पसंद करता है, स्टैंड अलोन नंबर, कल खोर इसे बोलते हैं पंजाबी में, <laughs> कल खोर या जो खुद पसंद, मतलब खुद को पसंद करते हुए अकेला ही रहता है, किसी से मिला के नहीं खाता। तो यहीं पे एक टिप ले लें, कभी भी सी या स्टैंड अलोन कांस्टेंट बन के ना रहिएगा, हमेशा वेरिएबल रहें, अपने अंदर चेंज लाने की तौफीक जो है वो बरकरार रखें। रीज़न क्या है कि जब आपके पास कोई कॉफिशेंट होता है, आपकी लाइफ में कोई ऐसा पर्सन आता है जो आपको थोड़ा सा चेंज करने के लिए हेल्पफुल साबित होता है, मोटिवेट करने के लिए साबित होता है, तो उसके मशवरे को समझें और अपने आप को वेरिएबल रखें। वेरिएबल का मतलब ही ये है कि विच कैन चेंज, ठीक है, प्लस साइड पे, पॉजिटिव साइड पे आप चेंज हो, तो आइंदा आपने कांस्टेंट नहीं रहना। कांस्टेंट का मतलब क्या होता है कि एक ही जगह पे रुके रहना। एक इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूँ, अक्सर औकात आप किसी एक अच्छी जॉब पे लगे हुए हैं और सारी ज़िंदगी उसी जॉब पे गुजार देते सिर्फ इसलिए कि पेंशन मिलेगी। सेकंड आपको ये होता है कि यार दस हज़ार बीस हज़ार सैलरी सैलरी इंक्रीमेंट हो रहा है साल के बाद, तो लेकिन कुछ गेन नहीं कर रहे होते आप। तो लाइफ में कभी भी ऐसी जॉब्स, ऐसी चीज़ों को आप ना रिसीव करें या परसीव करें या अपने पास रखें जो आपको कुछ सिखा नहीं रही। अदरवाइज़ आप कांस्टेंट ना रहें, उसी एक फील्ड में रहते हुए जॉब करते हुए कुछ सीखते रहें, ठीक है। सो ये छोटी सी टिप आपको देनी थी और ये मैंने आपको दे दी। अब हम देखते हैं कि जी हमारे पास जो ये चार चीज़ें हैं इनको हम मिलाते हैं तो हमारे पास एक इक्वेशन बनती है। से फॉर एग्जांपल थ्री प्लस टू था हमारे पास एक एक्सप्रेशन, ठीक है, मैंने इसको थ्री एक्स प्लस टू बोला, ये फिर भी एक्सप्रेशन रहा। मैं इसको three x plus two is equal to four बोलता हूं तो ये मेरे पास एक इक्वेशन आ गई है। तो इक्वल टू का साइन जब लगता है ये equations आ जाती हैं इक्वालिटीज़ की। इसी तरह हमारे पास इनइक्वालिटीज़ होती हैं जो हमने पुराने लेक्चर के अंदर भी देखी हैं चीज़ें। तो यहाँ तक आपको समझ आ गया होगा कि linear equations जो हैं वो कैसे बनती हैं और equations जो हैं सिस्टम ऑफ इक्वेशन क्या होता है और किस तरीके से हम उसके साथ डील करते हैं। और ये सिस्टम ऑफ इक्वेशन जो है, equations जो है, ये भी आपको समझ आएगा। देन यू विल सी कि बड़ी बड़ी दुनिया की प्रॉब्लम्स equations की बेस पे से जो है वो रिजॉल्व हो रही हैं और इंशाल्लाह हम भी करने वाले हैं।